Students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 17 मैथमेटिक्स की है बेटा, 6th Class के बच्चों के लिए है, 24 तारीख की, ठीक है, इंग्लिश मीडियम में है, जिसमें आज हम फ्रैक्शंस चैप्टर से अपना कंपैरिजन ऑफ फ्रैक्शंस करेंगे, ठीक है, मतलब कि फ्रैक्शंस को कंपैरिजन कैसे करते हैं उनके बीच में। ओके, तो देखो ढोलू और भोलू, ढोलू कहो या भोलू कहो, ठीक है, ढोलू और Bholu went to a restaurant to enjoy a healthy and nutritious pizza with their parents. तो ढोलू भोलू दोनों भाई हैं बेटा, और वो क्या करते हैं, अपने पेरेंट्स के साथ पिज़्ज़ा खाने के लिए एक रेस्टोरेंट जाते हैं, ठीक है। Dholu has 3 and one and half pizzas in his plate and Bholu has two and three by four half three by four pizzas in his plate, ठीक है। तो ढोलू के पास तो इतना है और भोलू के पास इतना पिज्जे का पिज़्ज़ा है प्लेट में, ठीक है। Who has more pizza, तो इसमें से किसके पास सबसे अधिक है पिज़्ज़े की क्वांटिटी, ठीक है, तो ये बताना है। तो देख के बता सकते हो बेटा, आपको पता चल रहा है कि किसके पास ज़्यादा होगी? तो नहीं, देखो हमें एक चीज़ यहाँ से पता है कि it is clear that Dholu has 3 full pizza. अब आप पहले भी पढ़ चुके हो बेटा, तो आगे की जो होती है वो क्या होती है, इतना तो किसी के पास होता ही है, प्लस में ये पीछे वाला भी होता है। तो देखो ढोलू के पास 3 पिज़्ज़ा तो कंप्लीट है और उसके बाद कुछ पार्ट है चौथे पिज़्ज़ा का, ठीक है। यहाँ पर इसके पास 2 पिज़्ज़ा कंप्लीट है और तीसरे का कुछ है, तो यानी कि 3 से कम है, और इसमें 3 पूरे हैं और उससे भी ज़्यादा है, ठीक है। तो Bholu has less than 3 pizzas, so Dholu has more pizza in his plate. तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि ढोलू के पास ज़्यादा पिज़्ज़ा है, ठीक है। अब अगर हम इसको फिगर से बताएं तो कैसे बताएंगे बेटा, देखो now consider 1/2, 1/3, 1/4, 1/5। तो हमने एक पिज़्ज़ा ले लिया मान लो ये, ठीक है, और उसी पिज़्ज़ा के एक बार तो क्या किया, दो पार्ट किए, ठीक है, यानी कि देखो 2 हिस्से किए, नीचे 2 थे, एक बार 3 हिस्से किए, एक बार 4 किए और एक बार 5 हिस्से किए, ठीक है। उनमें से एक एक सबका क्या किया, शेड कर दिया, पोर्शन को छायांकित कर दिया। अब इसमें देखो बेटा, इसमें 2 हिस्से थे, तो ये देखो यहाँ पे ये पोर्शन ज़्यादा है, ये किसके बराबर है, इनके इतने इतने हिस्से के बराबर है, तो ये सबसे ज़्यादा है, या फिर ये कह लो ये हिस्सा कुछ है, इससे ज़्यादा ये है और इससे, इससे ज़्यादा ये वाला और इससे ज़्यादा ये वाला है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा कौन सा हुआ, कौन सा फ्रैक्शन बड़ा हुआ, ये वाला बड़ा हुआ और ये सबसे छोटा हुआ, ठीक है, और ये बढ़ता चले जाएंगे जैसे जैसे ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं कि 1/2 सबसे बड़ा हो गया, फिर उससे कम, फिर उससे भी कम और ये सबसे कम, ठीक है। तो इस तरीके से हम अरेंज कर सकते हैं कि कौन सा सबसे बड़ा है फ्रैक्शन। अब बेटा आगे देखो कंपेयरिंग the like fraction. अब लाइक और अनलाइक फ्रैक्शन को कैसे कंपेयर करते हैं, तो आपको पता होना चाहिए लाइक फ्रैक्शन कौन से होते हैं, जिनका जो ये डिनोमिनेटर होता है वो सेम होता है, ठीक है। तो ये क्या हो गए लाइक फ्रैक्शन। अब इनमें कौन सा बड़ा है बेटा, तो हम यहाँ इसको बिना फिगर के भी बता सकते हैं, इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि नीचे सेम है, तो ऊपर जो सबसे बड़ी होगी वही सबसे बड़ा होगा। तो 5 सबसे बड़ा है 3 से, तो ये वाला फ्रैक्शन बड़ा हो गया, ठीक है। तो इसलिए हमने इसकी तरफ क्या कर दिया, ओपनिंग माउथ कर दिया, ठीक है, इस साइन का। यहाँ पर तुम एक फिगर से भी बता सकते हो, ऐसे किया, एक फिगर बनाई, दो बार उसमें सेवन सेवन पार्ट कर दिए, एक में थ्री बार किया और एक बार फाइव बार क्या किया, शेडेड कर दिया पोर्शन। तो कौन सा बेटा, ये पोर्शन ज़्यादा है शेडेड तो इसलिए ये बड़ा हो गया, ठीक है। ऐसे ही अनलाइक फ्रैक्शन को करते हैं बेटा। तो अनलाइक में क्या करते हैं, फिर से तुम क्या करोगे, ये मतलब कि कोई भी तुमने एक ऑब्जेक्ट ले लिया या कोई थिंग ले ली, ठीक है, उसको तुमने एक बार तो तीन हिस्से में किया, ठीक है, और एक बार चार हिस्से में किया। अब इसमें से तीन हिस्सों को शेड कर दिया और उसमें दो हिस्सों को किया, तो कौन सा सबसे ज़्यादा हुआ शेडेड, नीचे वाला। देखो ये इससे इतना ज़्यादा है, ये वाला हिस्सा इसमें ज़्यादा है इससे, ठीक है, तो ये बड़ा हो गया फिगर से, तो three by four greater than two by four. तो ये इससे फिगर से फिगर से देखना बेटा, पता लगाना बहुत ही आसान है, ओके। अब इसके अलावा भी हम एक और चीज़ कर सकते हैं, we can also use the method of equivalent fraction. Let us find the equivalent fraction of both two by three and three by four. तो हम इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालते हैं, ठीक है। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं बेटा, देखो यहाँ पर टू बाई थ्री है, अगर हम इस टू बाई थ्री को टू से कर दे ऊपर नीचे तो क्या आएगा, फोर बाई सिक्स। अगर हम इसको टू बाई थ्री को थ्री से कर दें ऊपर नीचे तो कितना आएगा, सिक्स बाई नाइन। इसी तरीके से अगर फोर से करेंगे तो एट बाई ट्वेल्व और फाइव से करेंगे तो ये आ जाएगा। फिर ऐसे इसको दो से करेंगे ऊपर नीचे, फिर तीन से करेंगे, फिर चार से करेंगे। अब तुम्हें यहाँ पर क्या कर देखना है, करने से मतलब हम कर क्यों रहे हैं ऐसा, तो देखो बेटा ये ट्वेल्व आ गया नीचे, ये भी ट्वेल्व आ गया, तो अब हमने इनके डिनोमिनेटर को इक्वल बना लिया, तो ये लाइक फ्रैक्शन की तरह हो गए। और ये सारे याद रखना बेटा, ये इसके इक्वल है, ये सारे इक्वल हैं, हम पढ़ चुके हैं। क्यों, अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो फिर से यही आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसके इक्वल है, तो हमने यहाँ पर मान लिया the equivalent fraction of two by three and three by four with the same denominator are ये और ये। अब इसमें ये क्या हो गया, इसके इक्वल है, ये वाला इसके इक्वल है, ठीक है। अब इन दोनों में देखो बेटा ये इक्वल है, ऊपर वाला चेक करो, ये आठ है और ये नौ है, तो नौ बड़ा है, इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन बड़ा हो गया। तो हम देख रहे हैं कि नाइन बाई ट्वेल्व बड़ा है एट बाई ट्वेल्व से, इसलिए थ्री बाई फोर फोर बड़ा हो जाएगा टू बाई थ्री से, ठीक है। तो इससे हमने पता लगा लिया, इक्विवेलेंट पता लगाया कौन सा बड़ा है, जो इक्विवेलेंट बड़ा होगा जिसका वही वाला क्या होगा, बड़ा होगा फ्रैक्शन, ओके। उम्मीद कर रही हूँ बेटा आपको समझ आ रहा होगा मैं क्या बताना चाह रही हूँ। अब compare the following fraction using figure, तो फिगर बनानी थ्री बाई फाइव और वन बाई फाइव की, तो बेटा क्या करोगे, दो फिगर बना लो, आपको अच्छी सी बनानी है, मैंने ऐसे ही बनाई है। पाँच पाँच करने हैं आपको, एक दो तीन चार पाँच, ये वाला काट देना वन मिनट, देखो फिर से बनाती हूँ, ठीक है। पाँच हिस्से करने, one two three four five, two three four five, ठीक है। अब इसमें तीन हिस्सों को शेडेड करना है, ठीक है। अब इसमें एक करना है, तो कौन से का ज़्यादा पार्ट शेडेड है, थ्री बाई फोर का। यहाँ से भी हम देख रहे थे थ्री बड़ा है वन से, तो इसलिए यही बड़ा हो गया, तो हम कह सकते हैं three by five is greater than one by five. ऐसे ही फाइव बाई सेवन वाले का करोगे बेटा, सेवन पार्ट करने हैं आपको इसके, ठीक है, इस तरीके से।
ओके, तीन तीन छः और एक सात, तीन तीन छः और एक सात। अब इसमें क्या करना है, पाँच और तीन, इसके पाँच और इसके तीन, तो कौन सा बड़ा है, पाँच वाला बड़ा है, तो ये यहाँ पे ये साइन लगा दोगे, इसलिए पाँच by seven is greater than three by seven, ठीक है, फाइव बाई सेवन। ओके, अब नेक्स्ट बेटा comparing the following fraction using equivalent fraction, तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है। देखो यहाँ पर क्या करोगे, सेम टू सेम ऐसा करना है, ठीक है। देखो इस तरीके से ही आपको करना है। सबसे पहले क्या लिखोगे, फाइव बाई सिक्स लिखोगे यहाँ पर, ठीक है। आपने फाइव बाई सिक्स लिख लिया। अब इसके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाल लो, दो से गुना करो, दो पंजे दस, नीचे करोगे छः दूनी बारह, फिर करोगे तीन पंजे पंद्रह और तीन छीक अठारह, फिर करोगे चार पंजे बीस, चार छीक चौबीस, ठीक है। हमने ऐसे निकाल लिया। अब दूसरे का निकालेंगे वन बाई फोर का, तो वन को करो टू से तो टू बाई एट, थ्री से करो तो थ्री और ट्वेल्व, ठीक है। अब देखो हमारा ये वाला और ये वाला सेम आ गया। एक और निकाल लेते हैं, फोर एकम फोर और फोर फोर जा सिक्सटीन। तो ये इन दोनों को करेंगे हम, यहाँ से ये वाली लाइन लिखेंगे, the equivalent fraction of two by three की जगह आप क्या लिखोगे, फाइव बाई सिक्स, और थ्री बाई फोर की जगह लिखोगे वन बाई फोर, ठीक है। आप देख लेना यहाँ, यहाँ five by six with the same denominator twelve are, इनकी जगह काट कर बेटा क्या लिखोगे, ten by twelve and three by twelve respectively, ठीक है। फिर देयरफॉर ये काट देना है आपको, इसकी जगह क्या लिखोगे बेटा, देयरफॉर क्या लिखोगे, आप लिखोगे बेटा five by six is equal to ten by twelve and one by four is equal to three by twelve, ठीक है। अब हेयर सिंस, फिर लिखोगे सिंस, इसकी जगह पर लिखोगे ten by twelve is greater than three by twelve, okay. इसलिए क्या करोगे, ये वाला बड़ा हो जाएगा, five by six is greater than three by twelve, sorry one by four, okay. ये लिख दोगे। आपको ये करना है, पहले ये लाइन लिखोगे, उसके बाद ये वाली लाइन लिखनी है आपको, ये फ्रैक्शन लिखना है, वहाँ पर ये लिखना है, यहाँ पर ये लिखना है इन दोनों की जगह, फिर देयरफॉर, देयरफॉर के बाद ये वाला लाइन लिखनी है, दोनों चीज़। फिर, फिर लिखोगे सिंस ये ग्रेटर देन है इससे, इसलिए five by six greater than हो गया इससे, ठीक है। अब मैं आपको अच्छे से करके दिखाती हूँ बेटा, देखो आप अच्छे से देखो इसको कैसे करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे करके देखो, हमें नेक्स्ट दिया हुआ है two by three and three by five, okay. आपको यहाँ पे क्या करना है, टू बाई थ्री के इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालो, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, ठीक है। कोमा मत लगाना बेटा। यहाँ पर आप क्या करोगे, इक्वल टू दो तिया छः और तीन से गुना करो, तीन तिया नौ, फिर चार से चार दूनी आठ, चार तिये बारह। ऐसे ही आप किसके निकालोगे, and three by five के निकालो। थ्री बाई फाइव को तीन दूनी छः, पाँच दूनी दस, सॉरी इक्वल लगाना बेटा, ठीक है। फिर तीन तिया नौ, पाँच तिये पंद्रह, फिर उसके बाद क्या करोगे, तीन के बाद चार, चार तिये बारह, चार पंजे बीस, ठीक है। अब बेटा यहाँ पर देखो कोई मैच कर रहा है, वन मिनट, दो को करो, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, फिर चार दूनी आठ, चार तिये बारह, यहाँ पर तीन दूनी छः, पाँच दूनी दस, फिर यहाँ पर तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह, ओके। फिर चार तिये बारह, चार पंजे बीस, ओके। यहाँ पर हमें बेटा मैच नहीं मिले, हम फिर से एक और निकालेंगे इसका, तो पाँच दूनी दस, तीन पंजे पंद्रह, ठीक है। तो देखो ये पंद्रह आ गया और ये ये दोनों मैच कर गए हमारे। अब हम यहाँ क्या करेंगे, दी इक्विवेलेंट, आपको पहले वाला भी ऐसे ही करना है, equivalent fraction of two by three and three by five are कौन कौन से हो गए बेटा, one minute, three by five with same denominator, ठीक है। डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर कौन सा सेम है बेटा, ट्वेल्व, फिफ्टीन है, ठीक है। आर कौन कौन से हो गए, ten by fifteen and nine by fifteen, ठीक है, रिस्पेक्टिवली। रिस्पेक्टिवली का मतलब होता है कि टू बाई थ्री का ये है और थ्री बाई फाइव का ये है, ठीक है, आगे पीछे नहीं कर सकते। अब यहाँ पर क्या करोगे, therefore two by three is equal to ten by fifteen and three by five is equal to nine by fifteen. अब यहाँ पर since ten by fifteen is greater than nine by fifteen, therefore two by three is greater than three by five, okay, ये आप लिख दोगे, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से आपको पहला करना है। ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना बेटा। इस वीडियो में इतना ही। अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.